इस वक्त हम नंदुरबार में हैं। नंदुरबार में राहुल गांधी की न्याय यात्रा तो आ रही है, लेकिन उसके साथ साथ नंदुरबार में एम पी Heena Gavit हैं, जिन्होंने नाइन टाइम्स कांग्रेस एम एल ए को दो हज़ार चौदह में हराया था। उसके बाद से दो टर्म एम पी हैं। पहली बार उस समय नंदुरबार में बीजेपी के एक सांसद जीत कर आई थी। हीना जी आपसे, गवित जी आपसे जानना चाहेंगे कि किस तरह का इम्पैक्ट इन दस सालों में आप नंदुरबार में देख पा रही हैं। आदिवासी इलाका इसे कहा जाता है, रास्ते नहीं है, कॉलेजेस नहीं है, रहने के लिए घर नहीं है, क्या बदलाव आए हैं दस सालों में?
पिछले दस सालों में आदिवासी लोगों को जो मूलभूत सुविधाएं हैं, जैसे हम लोग कहते हैं रोटी कपड़ा मकान, ये बेसिक चीजें हर व्यक्ति की जरूरत होती है। हम मैं जिस समय नंदुरबार की सांसद बनी, यहाँ पे लाखों लोग ऐसे थे जो गरीब परिवार से थे, आदिवासी परिवार से थे, लेकिन उन्हें आवास नहीं मिला। तो हमने प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत मैंने मेरे लोकसभा क्षेत्र में करीब साढ़े तीन लाख लोगों तक ये आवास योजना पहुंचाई है। ये साढ़े तीन लाख जो घरों को हमने पहुंचाई आवास, इसके अलावा जो लोग प्रधानमंत्री आवास योजना के गाइडलाइंस में नहीं बैठ रहे थे, उनको हमने स्टेट गवर्नमेंट की आवास योजना से भी उनको हमने आवास दिलवाए। तो इतनी बड़ी मात्रा में अगर लोगों के पास आवास नहीं था पहले, इसका मतलब कांग्रेस की सरकार थी तब उन्होंने कुछ काम ही नहीं किया, तभी तो इतने लोग रह गए। फिर ऐसे बहुत सारे घर हमारे क्षेत्र में थे जहां आज देश आजाद होने के पचहत्तर साल बाद भी बिजली नहीं पहुंची थी। उन घरों में हमने सौभाग्य योजना, हर घर बिजली योजना के अंतर्गत हमने पहली बार वो गांव में लाइट गया। ऐसे कई गांव हैं जिन्होंने कभी भी बिजली नहीं देखी थी, पहली बार वो गांव में उन्होंने इलेक्ट्रिफिकेशन उनके गांव में हुआ, उनके घरों में बिजली पहुंची। यहाँ पे कई सारी जगहों पे स्कूल्स नहीं थे। हमने भारत सरकार से एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल आज हर तालुका में सैंक्शन करवाए हैं। नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट की जब हम बात करते हैं तो कई बार कुपोषण, मा, माता मृत्यु, इस तरह के हेल्थ रिलेटेड इश्यूज सामने आते थे। तो हमारे ध्यान में आया कि इंटीरियर में कई जगहों पे पी एच सी सेंटर्स नहीं है, सब सेंटर्स नहीं है। तो हमने जो I P H S के जो गाइडलाइंस है भारत सरकार के, उसके अंतर्गत जितने P H C sub centres Nandurbar district में बनाने की आवश्यकता थी, वो हमने भारत सरकार से सैंक्शन कराए और आज कई सारे हमारे पी एच सीज और सब सेंटर्स फंक्शनिंग हो चुके हैं। और इतना ही नहीं, नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट के लिए हमारा सपना था कि एक मेडिकल कॉलेज हमारे डिस्ट्रिक्ट को मिले, तो भारत सरकार ने हमारे नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट में मेडिकल कॉलेज भी तीन साल पहले सैंक्शन किया। और आज मुझे कहते हुए बेहद खुशी हो रही है कि हमारा जो फर्स्ट ईयर एडमिशन जो तीन साल पहले हुआ था, वो बैच आज final year M B B S में है। और इसके साथ साथ हमने model degree college, pharmacy college, nursing college, ऐसे कई सारे कॉलेजेस हमारे इस डिस्ट्रिक्ट में हमने शुरू किए हैं। आज डेडिकेटेड महिलाओं के लिए एक M C H wing hundred bedded Bharat सरकार ने हमारे नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट के लिए शुरू की है। उस वो अंडर कंस्ट्रक्शन है और उसका जो मॉडल है वो एम्स एम्स दिल्ली के बेस पर है। मतलब वहां पे लेबर रूम्स है, बाद में रिकवरी रूम है, स्पेशल डेडिकेटेड आई सी यूज है। तो हेल्थ सेक्टर में भी हमने बहुत सारा काम किया। और ये जो हम ये जो मैं आपको बता रही हूँ कि इतना सारा जो काम हमने किया, ये हम कर पाए क्योंकि कांग्रेस ने उस कुछ भी किया नहीं था। अगर उन्होंने किया होता तो हमें ये करने का मौका ही नहीं मिलता। इसलिए ये जो आज राहुल गांधी जी की जो न्याय यात्रा वो कहते हैं आदिवासी न्याय यात्रा, सही मायने में आदिवासियों पे अन्याय तो कांग्रेस पार्टी ने ही किया है। नंदुरबार ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जहां पे आधार कार्ड का लॉन्च हुआ था। नंदुरबार ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जहां से कांग्रेस पार्टी का लोकसभा का प्रचार का नारियल यहां पे फोड़ के वो शुरुआत करते थे। लेकिन जो डिस्ट्रिक्ट ने उनको इतने साल तक इतना सपोर्ट किया, उन ट्राइबल्स के लिए कांग्रेस पार्टी ने कुछ नहीं किया और कांग्रेस का असली चेहरा अभी लोगों के सामने आने लगा है। इसलिए जो राहुल गांधी जी की जो न्याय यात्रा है वो सही मायने में अन्याय यात्रा है।
जो बातें कही जाती है कि एक तरह से गांधी परिवार का आकर्षण है, नंदुरबार में चौदह साल बाद एक गांधी आ रहे हैं, दो हज़ार दस में सोनिया गांधी आई थी आधार लॉन्च करने के लिए, उसके बाद राहुल गांधी आ रहे हैं, तो इस चीज का आपको लगता है आने वाले इलेक्शन में दिक्कत हो सकती
नहीं, कोई इम्पैक्ट कांग्रेस का नहीं होगा क्योंकि आज तो कांग्रेस के ही लीडर्स नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट के बीजेपी ज्वाइन करने लगे हैं और कई लीडर्स तो आने वाले समय में कांग्रेस छोड़ के बीजेपी के साथ आने वाले हैं। जहां लीडरशिप को ही, यहां डिस्ट्रिक्ट में कांग्रेस के नेताओं को ही अगर कांग्रेस पार्टी में विश्वास नहीं रहा तो जनता को क्या विश्वास रहेगा।
है? वो जो लीडर युति जो हो रही है, कोलिजन बन रहे हैं, बीजेपी के साथ भी बन रहे हैं, वो कहीं ना कहीं दिक्कत हो सकती है क्योंकि रिपोर्ट्स आ रही है कि लोग आपको इंटरनली भी अपोज कर रहे हैं। तो इस चीज का जो नए कोलिजन पार्टनर सामने आ रहे हैं या कांग्रेस से जो लोग बीजेपी में आ रहे हैं, वो जो बीजेपी में लोग हैं उनको दिक्कत कर रहे हैं जो विकास काम कर रहे हैं इतने दिन।
देखिए, जनता ये भारतीय जनता पार्टी के साथ है और यहाँ भारतीय जनता पार्टी के ही सांसद बनेंगे। और आ, मुझे विश्वास है कि जो दस साल में जिस तरह से हमने यहाँ पे काम किया है तो दोबारा से पार्टी एक बार मुझे मौका देगी और तीसरी बार इस लोकसभा क्षेत्र का सांसद बनने का मौका जनता मुझे देगी।
मोदी जी को लेकर के क्या भावना है? जो ट्राइबल एरियाज है वहां पर जो राम मंदिर है, बाकी के इश्यूज है, उतने ही रेलेवेंट होते हैं या विकास के काम होते हैं वो ज्यादा रेलेवेंट?
यहाँ पर हमारी डिस्ट्रिक्ट में विकास काम पर बहुत ज्यादा फोकस हमने भी रखा है और खास तौर पे प्रधानमंत्री मोदी जी का विशेष रूप से ध्यान हमारे नंदुरबार जिले पे और लोकसभा क्षेत्र पे है। इनफैक्ट नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट को एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम में लेकर स्पेशलाइज फोकस हमारी नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट को दिया गया, जिसके कारण आज अलग अलग सेक्टर्स में बहुत ही अच्छा काम यहाँ पे हो रहा है। आज नीति आयोग हमारी डिस्ट्रिक्ट का मॉनिटरिंग अलग अलग फ्रंट्स पे करके यहाँ का जो डेवलपमेंट है वो बाकी जो स्टेट में बाकी डिस्ट्रिक्ट्स में जिस तरह से डेवलपमेंट है उसके साथ लाने के लिए पूरी तरह से कोशिश केंद्र सरकार भी कर रही है और एज अ लोक प्रतिनिधि मेरा भी पूरा प्रयास है।
धन्यवाद। Two time B J P M P Heena Gavit Nandurbar से, जिनका कहना है राहुल न्याय यात्रा का कोई असर नंदुरबार पर नहीं पड़ेगा, बीजेपी का ही सांसद इलेक्शन में चुनकर आएगा। कैमरा पर्सन वैभव कनकुटकर के साथ मुस्तफा शेख, aaj tak.